Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम floods के बारे में पढ़ेंगे। floods एक इंपॉर्टेंट नेचुरल डिजास्टर, नेचुरल डिजास्टर सारे लाइन में पढ़ रहे हैं। तो अभी तक हमने अर्थक्वेक, सुनामी, ट्रॉपिकल साइक्लोन, इन सारे नेचुरल डिजास्टर्स को पढ़ लिया है, समझ लिया है। अब जो हमारे पास में डिजास्टर है जिसे हम डिस्कस करने वाले हैं, समझने वाले हैं, देखो सिर्फ आपको पता है कि आप पानी आ जाता है, बहुत ज्यादा भर जाता है, वो बाढ़ होती है, बाढ़ को फ्लड कहते हैं, सर खत्म। यहां तक पढ़ के नहीं छोड़ना है। क्या रीजंस हैं, इसके क्या कंसिक्वेंसेस होते हैं, गवर्नमेंट ने क्या स्टेप लिया है, सारी चीजों को हम कॉम्प्रिहेंसिवली यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, देखो तो what is flood, सवाल ये आता है what is flood. तो inundation of, inundation of land and human settlements by the rise of, by the rise of water in the channel and its spill over presents the condition of flooding. ये स्टैंडर्ड डेफिनेशन हो गई आपकी बुक की। अब इसे जरा तोड़ो और समझो, ठीक है। कैसे तोड़ोगे तो हथौड़ा हथौड़ा लेके मत आ जाना, यहां पे तोड़ना ऐसा है। इनंडेशन ऑफ लैंड, जब क्या होता है, जमीन पे पानी भर जाता है, जमीन डूब जाती है, ठीक है, जमीन डूबती है, ह्यूमन सेटलमेंट डूब जाता है। अब क्योंकि ह्यूमन बींग्स भी जमीन पे रहना, हवा, हवा में थोड़ी ना उड़ रहे हैं, तो ह्यूमन बींग्स भी क्या हो जाते हैं, ह्यूमन सेटलमेंट्स जो है वो डूब जाते हैं। जब जमीन डूब जाती है, ह्यूमन सेटलमेंट्स डूब जाते हैं। और ये क्यों होता है, सब जगह पानी क्यों भरता है? क्योंकि अगर आप देखोगे तो rise of water in the channel and its spill over, तो पानी नॉर्मली एक चैनल में बहता है, उस चैनल को क्या कहते हैं हम, रिवर। तो उस रिवर से जब पानी बाहर आने लगता है, उसका स्पिल ओवर होने लगता है, बाहर पानी फैलने लगता है, तब जो कंडीशन आती है आपके सामने, उस कंडीशन को फ्लडिंग कहा जाता है, उस सिचुएशन को फ्लडिंग कहा जाता है। ये होता है फ्लड। क्लियर हो गई डेफिनेशन, ये होती है फ्लड, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, flood and other natural disasters. अभी तक आपने जो दूसरे नेचुरल डिजास्टर्स पढ़े, क्या क्या पढ़े अभी नेचुरल डिजास्टर्स, तो आपने अर्थक्वेक को जाना, अर्थक्वेक के साथ साथ में आपने क्या देखा, सुनामी और ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो आपको एक चीज समझ में आई कि जैसे अर्थक्वेक है, सुनामी है, तो ये रिलेटिवली क्या है, सडन है, ठीक है, इससे कंपेयर किया जाए फ्लड से तो, तो फ्लड ऐसा नहीं है कि आप, अ, क्या कहते हैं, एक घंटे पहले कुछ भी नहीं था और अचानक एक घंटे में बहुत ज्यादा बाढ़ आ गई है। फ्लड आने से पहले क्या होता है, फ्लड आने से पहले वैसी सिचुएशन डेवलप होती है, जैसे बहुत तेज मूसलाधार बारिश हो रही होती है, ठीक है, बहुत, अ, बहुत तेजी से जब बारिश होना स्टार्ट हो जाती है तो आपको समझ में आने लगता है कि यार इसी तरह से अगर पानी गिरता रहा तो बाढ़ आ जाएगी। तो लोग क्या होते हैं, थोड़े से प्रिपेयर हो जाते हैं फ्लड से पहले। लेकिन अधिकतर क्या होता है, रात में बहुत तेज बारिश होती है, सुबह उठ के देखते हो तो घर के सामने पानी पानी होता है पूरा, वो एक अलग सिचुएशन होती है। तो आपको यहाँ पे कंपेयर करने को आ सकता है कि compare flood with other natural disaster. तो floods को अगर आप दूसरे नेचुरल डिजास्टर से कंपेयर करोगे, एनालाइज करोगे, तो floods are relatively slow in occurrence. Slow in occurrence मतलब धीरे धीरे होती है floods, ऐसा नहीं है कि सडनली हो जाती है। अर्थक्वेक जो है पांच मिनट पहले, अर्थक्वेक के पांच मिनट पहले सब कुछ नॉर्मल होगा और पांच मिनट बाद अर्थक्वेक के कुछ भी नॉर्मल नहीं होगा, ठीक है, वो सडन होते हैं, ये स्लो होती है अकरेंस में। जैसे वॉल्केनिक इरप्शन भी सडन हो जाता है, सडनली इरप्ट हो जाता है, ये उतना, अ, कह सकते हैं सडन इंपैक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा फ्लड का। फिर क्या अगली चीज, Occurs in well identified region. जी हाँ, राजस्थान में फ्लड नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि वहां पे ड्रेनेज सिस्टम उतना डेवलप नहीं है, वहां पे इतना इतनी ज्यादा बारिश नहीं होती है, ठीक है। तो ये कंडीशन डेवलप नहीं होती कि rise of water in the channels and its spill over. पानी नहीं है तो पानी राइज कहां से होगा वहां, ठीक। तो सेंस में क्या है, it occurs in well identified region. ये पता है कि बिहार में बाढ़ आएगी, उत्तर प्रदेश में बाढ़ आएगी, असम में बाढ़ आएगी। क्यों? क्योंकि वो आइडेंटिफाइड रीजन है कि यहां ये जो नदी है, ये नदी क्या होती है, बारिश के टाइम पीरियड में बहुत विकराल हो जाती है, ठीक है, बहुत कह सकते हैं कि उसके जो वाटर लेवल है उसमें राइज देखने को मिलता है, अब्रप्ट राइज देखने को मिलता है, and that rise leads to flood, ठीक है, फ्लड लाइक सिचुएशन। तो उस सेंस में क्या है, it occurs in well identified region. हमें पता होता है कि फ्लड यहां आ सकती है, तो वेल आइडेंटिफाइड रीजन्स में होती है। जैसे आपकी सिटी में भी मान लो आप आसाम में नहीं रह रहे हो, बिहार में नहीं रह रहे हो, उत्तर प्रदेश में नहीं रह रहे हो, आप कहीं सेंट्रल इंडिया में रह रहे हो, लेकिन आपको पता है कि सेंट्रल इंडिया में भी आपके शहर में इस एरिया में फ्लड आ सकती है। क्यों? क्योंकि वो नीचे है, ठीक है, तो पूरे शहर का पानी उधर बह के चले जाएगा। तो इस तरह से वेल आइडेंटिफाइड रीजन्स में फ्लड आती है। फिर क्या होता है, have a specific time in a year. अब फ्लड ऐसा नहीं कभी भी आ जाएगी। अर्थक्वेक क्या है, अर्थक्वेक का देखो सडननेस इतनी ज्यादा है, उसकी अनप्रिडिक्टेबिलिटी इतनी ज्यादा है कि कभी भी आ सकता है, कहीं भी आ सकता है, कैसे भी आ सकता है। यहां पे क्या है कि आपको टाइम पता है, ये भी पता है कि स्लो होने वाला ये डिजास्टर जो, मतलब जो हजार्ड है, फ्लड एज ए हजार्ड जो है, तो डिजास्टर में कन्वर्ट होते होते टाइम लगेगा उसे, ठीक है। और ये एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड में आती है, स्पेसिफिक टाइम इन ईयर, ये डिजास्टर एक स्पेसिफिक टाइम में आएगा। टाइम आइडेंटिफाई कर लिया आपने, कौन सा टाइम होगा, रेनी सीजन में, ठीक है। तो जब मानसूनल रेनफॉल होगी उस टाइम पे पॉसिबिलिटी बन जाती है कि फ्लड हजार्ड जो है वो डिजास्टर में कन्वर्ट हो जाए। आगे ना समझ में ये भी। तो इस तरह से हमने फ्लड के बेसिक्स को देखा कि फ्लड क्या है और फ्लड को अगर दूसरे नेचुरल डिजास्टर से आप कंपेयर करोगे तो वो किस तरह से अलग है। ध्यान रहेगा ना, तीन पॉइंट से इसको थोड़ा माइंड में रखना और ये डेफिनेशन ध्यान में रखना। अब आगे देखो, सवाल आता सर floods होती क्यों है, तो इसका सीधा सा जवाब ये भी है कि जब बारिश बहुत ज्यादा हो जाएगी तो फ्लड हो जाएगा, ठीक है। मतलब पानी एक लिमिटेड अमाउंट में, जितना रिक्वायर्ड अमाउंट में अगर बारिश हो रही है, जितना अब एब्जॉर्ब कर पा रहा है ग्राउंड, ठीक है, जितना जो चैनल्स हैं, रिवर्स हैं, रिवर बेड में जितना पानी बह के जा सकता है, उससे ज्यादा एक्सेस में जब पानी आएगा, रेनफॉल होगी, तो फ्लड आना तय है। लेकिन उसके अलावा भी दूसरे रीजंस हैं। क्या है देखो, तो आ, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ पानी के ज्यादा गिर जाने से ही फ्लड आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल देखो, बहुत नॉर्मली समझाता हूं मैं आपको कि पानी तो नॉर्मल ही गिरा, लेकिन वो जो जिस नदी में बहता था उस नदी को आपने कचरे से भर दिया है। सोचो दो मिनट के लिए, तो अब उसमें कचरा बहेगा या पानी? कचरा बहेगा। अब जब कचरा नदी में बहेगा तो पानी कहां बहेगा? आपके घरों में बहेगा, मेरे घर में बहेगा। तो उस सेंस में क्या है कि नेचुरल रीजन तो है कि ज्यादा बारिश होगी तो बाढ़ आना तय है, लेकिन उसके अलावा अलावा क्या होता है कि हम भी ट्रिगर कर देते हैं किस चीज को, floods को, ठीक है, हमारी एक्टिविटीज के कारण भी फ्लड ट्रिगर हो जाती है। तो समझो यहां पे floods occur commonly when water in the form of surface runoff exceeds the carrying capacity of the river channel and streams and flows into neighboring low-lying flood plains. ये नेचुरल स्टैंडर्ड डेफिनेशन हो गई फ्लड की कि क्यों फ्लड हो रहा है, मतलब, ठीक है, reasons for flood, why do floods occurs, तो ये उसकी डेफिनेशन होगी। क्या कि आप अगर देखोगे कि फ्लड, अ, जो वाटर है फ्रॉम सरफेस, ठीक है, water in the form of surface run off, जो सरफेस रन ऑफ, अ, सरफेस पे आपको पानी बहता हुआ दिखता है नदियों में, वो पानी जब क्या होता है एक्सीड कर जाता है उसकी कैरिंग कैपेसिटी जो होती है, तो जो रिवर चैनल्स और स्ट्रीम्स रहती है ना, वो क्या करती है, वो अपने अंदर जितना पानी समा सकती है उससे ज्यादा पानी जब उसमें आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये रिवर है, ठीक है, तो इस रिवर में इतना पानी बहेगा, बहता रहेगा नॉर्मली, लेकिन अब जब ज्यादा बारिश हो जाएगी तो पानी एक्सीड करेगा और कहां जाएगा, ठीक है, flows into neighbouring low lying flood plains. तो अब ये जो लो लाइंग फ्लड प्लेन्स है, तो ऐसा थोड़ी ना कि यहां से फ्लड जंप मार के सीधे यहां पे पहुंच जाएगी, पानी तो नदी का जो है तो धीरे धीरे क्या करेगा, अपने, अपने आप को स्प्रेड करेगा ना। तो वही चीज फिर जो नेबरिंग लो लाइंग रीजन है, मान लो यहां कोई एक बड़ा सा ऐसा प्लेटू है, तो इस प्लेटू पे तो पानी नहीं जाएगा, लेकिन आजू बाजू के लो लाइंग रीजन में चला जाएगा पानी। तो ऐसे floods होती है, ठीक है, जब वाटर जो है तो वाटर, अ, रिवर की कैरिंग कैपेसिटी से ज्यादा वाटर आ जाता है रिवर में, ठीक। Floods can be caused due to storm surge. ये समझाने से पहले एक पॉइंट और समझ लो, ये सिर्फ रिवर तक सीमित मत रखना और ये, ठीक है, यहां पे आप क्या देख सकते हो कि सरफेस रन ऑफ जो surface run off, run off carrying capacity जो होती है, अ, किसी भी रिवर की, ठीक है, तो रिवर के साथ साथ लेक्स की भी एक कैपेसिटी होती है। जैसे कोई तालाब है, कोई पाउंड है, तो वो क्या करता है कि उसकी कैपेसिटी, वो जितना पानी समा सकता है अपने अंदर उतना समाएगा। अब जब उससे ज्यादा बारिश होने लगेगी, जब उससे ज्यादा जब पानी आने लगेगा तो भी floods की सिचुएशन डेवलप हो जाती है, ठीक है। एक कारण ये हो गया। दूसरा कारण ये देखो, floods can be cause due to storm surge. Storm surge क्या होता है सर? स्टॉर्म सर्ज मैंने आपको पहले भी बताया था कि हवा के कारण कह लो आप, ठीक है, या फिर दूसरे फैक्टर्स और भी है जो यहां भी पढ़ेंगे हम, उनके कारण जब समुद्र का जो पानी रहता है उसमें राइज देखने को मिलता है, अब्रप्ट राइज देखने को मिलता है, ठीक है। अब जैसे समुद्र का पानी जो है उसमें राइज होगा तो पानी किधर की तरफ, जैसे ये, ये क्या है, ये कोस्टल एरिया है, ठीक है, ये आप खड़े हैं, वापस आपको खड़ा कर देते हैं यहाँ पे। अब क्या होता है सर, बोलो, आप बोलोगे सर हमें क्यों डुबाते हो बार बार, लेकिन अब एग्जाम्पल ले रहे हैं ना हम, तो क्या होता है, ये जैसे सी सरफेस है, अब सी सरफेस में अगर, अ, सी सरफेस कह रहा हूं, सॉरी, ये वाटर लेवल है, सी लेवल, ठीक है। अब ये सी लेवल जो है तो सी लेवल से जैसे जैसे पानी राइज होता है तो उसे स्ट्रॉम सर्ज कहा जाता है, ठीक है। अब ये जब पानी राइज होगा ना तो ये पानी ऊपर की तरफ राइज होगा तो दिखती बात है आगे की तरफ भी बढ़ेगा ना, आगे की तरफ बढ़ेगा तो जो कोस्टल एरियाज में लोग रह रहे हैं वो डूब जाएंगे, ठीक है। तो एक कारण ये भी होता है जिस कारण से क्या होता है, floods आती है, स्ट्रॉम सर्ज। अब स्ट्रॉम सर्ज के कारण देखो, स्ट्रॉम सर्ज क्यों होता है ये पता है आपको, स्ट्रॉम सर्ज के कारण floods आती है। अब स्ट्रॉम सर्ज क्यों आता है ये समझो, ठीक। तो हाई इंटेंसिटी रेनफॉल, दिखती बात है जब बारिश ज्यादा होगी तो समुद्र की भी एक सीमा है ना, उससे ज्यादा जब पानी उसमें गिरेगा तो पानी फैलेगा बाहर, तो लो लाइंग एरियाज में पानी घुस जाएगा, ठीक है। तो high intensity rainfall, melting of ice and snow, ये दूसरा कारण हो गया।
समुद्र के अंदर जितना पानी समाया हुआ है वो उतना पानी रखे हुए है अपने पास, लेकिन जब ये आइस स्नो मतलब स्नो हो रहा है, ठीक है, आइस हो गया, ये सब मेल्ट होंगे, ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे। क्यों मेल्ट हो रहे हैं पता है ना? Global warming. ऐसे आपको रिलेट करना है इधर उधर के इश्यूज को। अब यहां पे सिर्फ फ्लड को मत पढ़ना, अब देखो यहां पे आपके, आपको क्या करना है, आपके होराइजन को बहुत ज्यादा ब्रॉड करना है, जितना ज्यादा सोच सकते हो उस तरीके से सोचने की कोशिश करो। ये आंसर जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, जो डिस्क्रिप्टिव पेपर लिखने वाले हैं, ठीक है, आंसर राइटिंग में आपका ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये आपका एक्स फैक्टर होगा, बिलीव मी, इस चीज को मान के चलना आप। अगर आप आपके एक टॉपिक को दूसरे टॉपिक से, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को चौथे से जोड़ सकते हो, ठीक है, तो आप सब कुछ कर सकते हो। अब यहां पे आपको समझ में आया, जैसे आइस और स्नो मेल्ट हो रहा है, सीधा ग्लोबल वार्मिंग से रिलेट करो, तो अब एक रीजन ये भी हो गया floods का, global warming is reason for floods. क्यों? क्योंकि वो ग्लोबल वार्मिंग के चलते आइस और स्नो मेल्ट होगा, आइस और स्नो मेल्ट होगा, स्ट्रॉम सर्ज आएगी, स्ट्रॉम सर्ज आएगी तो पानी लोगों के घर में घुसेगा, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, melting of ice and snow is also a reason for storm surge. What's next? तो अगली चीज है reduction in the infiltration rate and the presence of eroded material. Eroded material के साथ में गार्बेज भी लिख लो, ठीक है, eroded material in the water due to higher rate of soil erosion. अब क्या होता है यहां पे समझो, डिफॉरेस्टेशन से फ्लड आती है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर रिलेट कैसे करेंगे, पेड़ काटे आपने, पेड़ काटने के बाद में क्या होगा, सॉइल इरोजन होगा, ठीक है, पीछे चलो, अब सॉइल इरोजन होगा तो उसके, उसके चलते क्या होगा कि जो इरोडेड मटेरियल है, जो सॉइल के ऊपर से फिर जो इरोडेड मटेरियल है, ठीक है, शीट इरोजन जो होगा, तो सारा मिट्टी बह के कहां जाएगी, समुद्र में। अब मिट्टी समुद्र में चलेगी तो समुद्र का पानी आपके घरों में, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है, reduction in the infiltration rate and presence of eroded material in water due to higher rate of soil erosion. This all are the reasons for storm surge and storm surge leads to flood. आ गया समझ में, ठीक है, सिंप्लीफाइड है ये भी, ठीक। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना है कि क्या क्या पढ़ लिया। देखो floods क्या होती है, floods को दूसरे डिजास्टर से कंपेयर करो, floods क्यों होती है, वो सारी चीजें हमने पढ़ ली है। अब आगे देखो floods एंड ह्यूमन बींग्स। हमने अभी तक नेचुरल फैक्टर्स पढ़े थोड़े बहुत कि इन कारणों से floods आ रही है, लेकिन हम अपने आप को तो भूल गए, ठीक है। हम तो सबसे बड़े क्या हैं, कंट्रीब्यूटर हैं floods के लिए, और फिर हम ही सबसे ज्यादा भुगतते भी, हम ही सबसे ज्यादा परेशान भी होते हैं। कैसे? तो human being play an important role in the genesis as well as spread of floods, ठीक है। हम ही floods के जनक हैं, ठीक है, हम ही माता पिता हैं floods के, हम ही क्या कर रहे हैं, उन्हें बढ़ावा देते हैं। कैसे? तो हमारी कुछ एक्टिविटीज जो है जिसके चलते क्या होता है, हमें ये देखने को मिलता है कि जो, अ, नॉर्मल, अ, रूट होता है किसका, रिवर वाटर का, तो नॉर्मल जो रूट होता है, जो चैनल होता है वाटर का जहां से बह के जाता है, उसे जब हम डिस्टर्ब करेंगे तो दिखती बात है वो पानी फिर हमारे घरों में आके बैठेगा। जैसे आपने क्या किया, जैसे आपने जंगल काट दिए, सारे जंगल काट दिए तो जानवर तो बचे नहीं। अब जितने जानवर बचे तो आपने अधिकतर ऐसे इंसिडेंसेस सुने होंगे ना कि जंगलों से शेर, चीता, भालू जो है निकल के शहरों में आ गए, किसी के घर में पहुंच गए। तो अब दिखती बात है कि आप उनके घर को डिस्टर्ब करोगे तो वो आपके घर में आएंगे, ठीक है। तो वैसे ही क्या होता है कि floods की जेनेसिस में, उसके स्प्रेड में ह्यूमन बींग्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ठीक है, नेगेटिव सेंस में कह रहा हूं, ह्यूमन बींग्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। कैसे, ये समझो अब जरा। तो इंडिस्क्रिमिनेट डिफॉरेस्टेशन, हमने अंधाधुंध पेड़ काटे, अब पेड़ काटने से क्या हो रहा, फ्लड आ गई। अब बोलोगे सर पेड़ काटने से तो बारिश नहीं होती ना, ठीक है, अलग-अलग फैक्टर से अलग-अलग तरह से रिलेट करना। बारिश कम हो रही है वो तो सही है, लेकिन आपने पेड़ काट दिए तो सॉइल भी सारी बह के चली गई, नदी में डिपॉजिट हो गई है, ध्यान आ रहा है। अब नदी में डिपॉजिट हो गई तो आपने जो उसका चैनल था, ठीक है, जहां से पानी बह के जाना था, उस चैनल को तो पूरा भर दिया आपने मिट्टी से। अब वो मिट्टी से जब भर गया तो उसके चलते क्या होने वाला है, उसके चलते तय है कि floods आएगी, वो रिवर वाटर स्पिल ओवर होगा, ठीक है। फिर साथ ही साथ में डिफॉरेस्टेशन से ऐसे भी जोड़ सकते हो कि पहले क्या होता था कि पेड़ होते थे तो पेड़ अपनी जड़ों से पानी को बांध लेते थे, जब बह के जाता था ना स्लोप पे से पानी तो पेड़ अब्जॉर्ब कर लेते थे। अब लेकिन कोई अब्जॉर्ब करने वाला नहीं है, पानी सीधा नदी में ही जाएगा और नदी में से जब नदी में ज्यादा पानी हो जाएगा तो आपके घरों में, मेरे घरों में, ठीक है, तो दिखती बात है वो। फिर क्या है, अनसाइंटिफिक एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। हाँ जी, floods के पीछे ये भी एक कारण है। एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस से कैसे floods आ सकती है सर, ठीक है। तो अनसाइंटिफिक एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में आप क्या कर रहे हो, एक्सेसिव इरिगेशन कर रहे हो। एक्सेसिव इरिगेशन करने के चलते क्या होगा, आपने सॉइल जो है तो सॉइल की, अ, वाटर कैरिंग कैपेसिटी को डिस्टर्ब कर दिया है, ठीक है। अ, आपने यहां पर रिवर को, रिवर के जो नेचुरल रूट्स हैं उन्हें डिस्टर्ब कर दिया है, जिसके चलते तय है कि floods आना है। फिर अगली चीज क्या है, disturbances along the natural drainage channel, ठीक है, हाँ ये disturbances along the natural drainage channel. तो अब क्या है, नेचुरल ड्रेनेज चैनल में क्या होता है कि जो नेचुरली जहां से पानी बह के जाता था नदियों का, हमने उस पर डैम बनाए, ठीक है, रूट्स ट्रांसफर कर दिए, रिवर को मोड़ दिया। तो ये कहीं ना कहीं क्या होता है कि देखो इसके पॉजिटिव साइड्स भी, इंटर, अ, अ, मतलब इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, ये आपको पता है कि इससे क्या होने वाला है कि ये जो एक्सेसिव फ्लड आ रही है तो इसको आप ड्रॉट प्रोन रीजन में ले जा सकते हैं, जिस नदी में पानी कम रहता है वहां ले जा सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या है, प्रॉपर स्टडी के बिना ये सारी चीजें की जाती है, तो उनका जो नेचुरल ड्रेनेज चैनल है उसे अगर डिस्टर्ब किया जाएगा तो वो नेचुरल ड्रेनेज चैनल को डिस्टर्ब कर, करने से क्या होगा, दिक्कतें ही होने वाली है और ये floods को ट्रिगर कर देगी ये चीजें, ठीक है। तो ये ह्यूमन बींग्स कर रहे हैं। फिर क्या है, colonisation of flood plains and river beds. अब देखो आपको पता है ये नदी नॉर्मली बहती है, ठीक है, बारिश में नदी का बेड ये हो जाता है, इतना बड़ा हो जाता है, बारिश के बाद में वापस वो अपने नॉर्मल रूट में आ जाती है। तो अब क्या हो रहा है कि हम लोगों ने घर यहां बना लिए, ठीक, घर हम लोगों ने यहां, गोल घर नहीं बनाता है कोई, ठीक है, तो हम लोगों ने घर यहां बना लिए। अब क्या होगा, तो आप ये जो फ्लड प्लेन है आपको पता है कि नॉर्मली यहां पानी आने वाला है कब, मानसून सीजन में, यहां पानी यहां पे भर जाता है, यहां तक पानी, लेकिन हम वहां जा जाके बैठ गए, तो हमने क्या कर दिया, फ्लड प्लेन्स को कॉलोनाइज कर दिया। अब दिखती बात है, ये तो मूर्खों वाली बात हो जाएगी क्या कि पानी तो अब घुसने वाला है, ठीक है, आपने रिजॉर्ट बना दिया यहाँ पे कि सुंदर नजारा रहेगा नदी के किनारे पे, लेकिन अब आपको यह भी तो पता होना चाहिए कि ये उसका नेचुरल रूट है, ठीक है, नॉर्मली नहीं इतनी बहेगी वो, लेकिन मानसून टाइम पीरियड में इतनी बहने वाली है वो, तो फिर हम क्या बोलते हैं, फ्लड आ गई है। आप फ्लड के पास गए हो, फ्लड आपके पास नहीं है ये। तो इस तरह से क्या है, colonisation of flood plains and river beds. तो रिवर बेड्स और फ्लड प्लेन्स पे इस तरह से जब हम घर बनाते हैं, कंस्ट्रक्शन करते हैं, एनक्रोच करते हैं, एनक्रोचिंग सही शब्द होगा, तो तब दिक्कतें होती हैं। आ गया ना समझ में? तो ये floods एंड ह्यूमन बींग्स, तो मैंने आपको floods क्यों होती है उसके बहुत सारे रीजन बता दिए हैं। ये देखो यहां पे भी हमने सारी चीजें डिस्कस कर ली है, स्ट्रॉम सर्ज देख लिया, स्ट्रॉम सर्ज क्यों होता है वो भी, और ह्यूमन बींग्स किस तरह से floods को ट्रिगर कर रहे हैं, सारे फैक्टर्स को हमने कंसीडर कर लिया है। अब देखो क्या है, अब फ्लड तो है, समस्या है, अब उस समस्या को कैसे आइडेंटिफाई किया गया उस चीज को जरा देखो। तो राष्ट्रीय बाढ़ आयोग जो है, राष्ट्रीय बाढ़ आयोग या फिर नेशनल फ्लड कमीशन जो है, ठीक है, 1976 के आसपास शायद इसे स्टैब्लिश किया गया था। एक बॉडी है जो क्या करती है, जो ये देखती है कि किस तरह से कंट्री में कौन-कौन से पार्ट में, मेनली इसका काम ये होता है कि वो वाटर और वाटर से जुड़ी समस्याओं को देखे। तो वाटर से जुड़ी समस्या में क्या आ जाती है, फ्लड भी आ जाती है। तो राष्ट्रीय बाढ़ आयोग की जो रिपोर्ट्स हैं उस हिसाब से अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय बाढ़ आयोग, national flood commission identified 40 million hectares of land as flood prone in India. ठीक है, 40 मिलियन हेक्टेयर्स, इतनी जमीन जो है हमारी कंट्री की, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर जो है, ठीक है, तो वो टोटल लैंड मास है। उस टोटल लैंड मास में से अगर आप देखोगे तो इतना हेक्टेयर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, स्क्वायर किलोमीटर की नहीं, तो 40 मिलियन हेक्टेयर्स जो है of land as flood prone in India, इस इतनी जमीन को फ्लड प्रोन की तरह कंसीडर किया गया है। अब ये जैसे तो आप डार्क और शेडेड पार्ट देख रहे हो ना, ये पार्ट जो है तो ये दर्शाता है कि यहां पे floods आती है, ठीक है। अब एक कॉमन चीज क्या देख पाओगे आप यहां पे, पता है, एक कॉमन चीज ये देख पाओगे कि सारी जगह जहां जहां नदी है वहां वहां फ्लड है, ठीक है, हर जगह नदी है ना, तो जहां पे रिवर्स होंगी वहां फ्लड आना तय है। एक चीज आइडेंटिफाई कर लो आप। तो इन्होंने जो एरिया आइडेंटिफाई किया तो उसको हम तीन कैटेगरी में बांट देते हैं। सबसे पहले जैसे देखा उन्होंने क्या, Assam, West Bengal, Bihar, Bihar are high flood prone states of India. तो ये जो ये वाला रीजन है, ये वाला पूरा, ठीक है, ये हाई फ्लड प्रोन रीजन की कैटेगरी में आते हैं हमारे देश में। अब हाई फ्लड प्रोन रीजन की कैटेगरी में क्यों आते हैं, सिंपल सी चीज आपको पता है। देखो एक चीज समझो, सबसे पहले यहां है माउंटेन्स, ठीक है, इधर भी आप देखोगे तो प्लेटू हो गया। अब ये वाला पार्ट जो है तो रिलेटिवली लो लाइंग एरिया है, प्लेन्स हैं, पूरे प्लेन्स हैं और गड्ढे में है, ठीक है। तो अब क्या होता है, मैंने अभी आपको आगे बताया कि पानी एक्सेसिव वाटर जब आएगा, जो चैनल है, जो कैरिंग कैपेसिटी है उस चैनल की, उससे ज्यादा जब पानी आएगा तो नेबरिंग लो लाइंग रीजन में पानी घुसेगा। अब आप देख रहे हो तो यहां पे जो नदी है वो पूरा पहाड़ों का पानी लेके आ रही है, कुछ रिवर्स जो है तो पेनिनसुला पार्ट का भी पानी लेके जा रही है, और ये एरिया लो लाइंग एरिया है, तो वो नदी का पानी जो है तो वो धीरे धीरे रिवर बेड से बाहर निकल के इस एरिया को डुबाना चालू कर देगा। तो ये जो रीजन है, इधर भी आप देखोगे माउंटेन्स है, यहां भी प्लेटू है, तो एक तरह से गड्ढा बना हुआ है, ठीक है, एक डिप्रेशन बना हुआ है, और उस डिप्रेशन में क्या है, रिवर्स है। तो जब रिवर्स में पानी ज्यादा आएगा तो पूरे के पूरे डिप्रेशन को भर देगी पानी से, ठीक है। तो उस सेंस में ये, ये जो एरिया है, ये एरिया कौन सा हो गया, ये एरिया हो गया हाई फ्लड प्रोन स्टेट। ये जो एरिया है हाई फ्लड प्रोन स्टेट की कैटेगरी में आ जाएगा। Rivers in north eastern state are vulnerable to occasional floods, इस चीज को समझो। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में जितनी भी रिवर्स हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में बारिश भी खूब हो रही है झमाझम, उसी के साथ साथ में क्या रिवर्स भी हैं, वहां पे टेरेन भी थोड़ी सी ऐसी है कि कहीं ज्यादा है, कहीं मतलब एलिवेशन ज्यादा है, कहीं कम है, ये सारी चीजें, कहीं डिप्रेशन है, कहीं वैली है, तो वहां पे बहुत ज्यादा पानी भरता है। फिर और देखोगे तो sometimes Tamil Nadu experiences flooding during November and January, और कभी-कभी ये जो रीजन है यहां पे भी फ्लडिंग हो जाती है नवंबर जनवरी में। क्यों? क्योंकि जैसे अगर आप देखोगे ना तो कुछ बारिश तो क्या होती है साउथ वेस्ट मानसून के चलते हो जाती है थोड़ी सी, और जब ये रिट्रीटिंग मानसून होता है साथ ही साथ में ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये सारी चीजें क्या करती है कि तमिलनाडु वाले रीजन में भी बारिश बहुत तेज करवाती है, उसके चलते यहां भी फ्लड आ जाती है, ठीक है। चेन्नई में फ्लड आई थी जैसे अभी कुछ सालों पहले। तो ये सारी समस्याएं रहती है, ये सारे रीजन हैं जिन्हें आइडेंटिफाई किया गया है नेशनल फ्लड कमीशन, राष्ट्रीय बाढ़ आयोग के द्वारा, ठीक है, ध्यान रहेगा। तो ये फ्लड से जुड़ी एक और डिटेल हो गई हमारी। अब अगर हम लास्ट में देखें इस टॉपिक को तो इसे समझना, आपने floods समझ ली क्या होती है, आपने floods को दूसरे डिजास्टर से कंपेयर कर ली, floods के क्या क्या रीजन है, क्यों होती फ्लड, वो भी देख लिया, ठीक है, बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हो, बहुत मिर्च मसाला मिल गया आपको। अभी देखो अब इसके कंसिक्वेंसेस क्या होते हैं, ठीक है, और कंट्रोल करना क्यों जरूरी है, consequences and control of floods, क्या किया गया है, कैसे किया जा सकता है, वो सारी चीजें। तो सबसे पहले अगर इंपैक्ट देखना चालू करें तो frequent inundation of agricultural land and human settlement have serious consequences on the national economy and society. जो नेशनल इकोनॉमी है हमारे देश की, ठीक है, उसके ऊपर बहुत सीरियस कंसिक्वेंसेस होते हैं। क्यों? जब फ्लड आती है तो आप देखते हो सारा काम ठप हो जाता है, कारखानों में पानी घुस गया, लोगों के घरों में पानी घुस गया, लोग बेघर हो गए। अब इन सारी चीजों का इंपैक्ट सीधा सा इकोनॉमी के साथ में, हर चीज जैसे देख लो, कभी भी आपकी जो नॉर्मल रूटीन है उसमें डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होंगे तो आपकी प्रोडक्टिविटी कम होगी, प्रोडक्टिविटी कम होगी तो उसका सीधा इंपैक्ट इकोनॉमी पे पड़ने वाला है। वही चीज यहाँ पे हुई है। तो जब ये एग्रीकल्चरल लैंड में पानी घुस गया, फसल डूब गई सारी, गई इकोनॉमी भी डूब गई पूरी, ठीक है। उसके बाद में क्या है, ह्यूमन सेटलमेंट्स वगैरह सब कुछ खत्म हो गया, तो फिर जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा लोगों को। तो उसके चलते क्या है, इकोनॉमी और सोसाइटी के ऊपर बहुत प्रेशर क्रिएट हो जाता है इन केस ऑफ floods. आया समझ में पहला पॉइंट? ये आंसर लिखना है आपको direct, what are the consequences of floods, तो ऐसे आंसर लिखना रहेगा। फिर क्या है, flood damage physical infrastructure such as roads, rails, bridges and human settlements. अब क्या होता है, ये जो आप देख रहे हो ना road, rail, bridges, human settlement, ये फ्री में नहीं बनता है, ठीक, इसमें कॉस्ट लगती है, टाइम लगता है, लोगों के एफर्ट्स लगते हैं, और जब बाढ़ आती है तो एक बार में सबको साफ करके चले जाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो गया, ठीक है, फिर वही इकोनॉमिक एक्टिविटीज में रुकावट है, तरह तरह की दूसरी समस्याएं, ठीक, जो लॉस हो रहा है फिजिकल लॉस लोगों को वो अलग, तो उसके चलते क्या है ये कि फ्लड डैमेजेस फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। फिर अगली चीज क्या है, millions of people are rendered homeless and are also washed down along with their cattles in floods. अब जब बारिश आती है ना तो बारिश में बहुत सारे लोग होमलेस हो जाते हैं। एक पॉइंट तो इसमें लिख भी सकते हो, डेथ, डेथ ट्रोल भी होता है बहुत ज्यादा, काफी सारे लोगों की डेथ हो जाती है। हम ह्यूमन बींग्स के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ में एनिमल्स, अभी आसाम में फ्लड आई थी कुछ सालों पहले, तो तब क्या हुआ था, आपने देखा था कि अलग अलग कितने सारे अलग अलग जीव जंतु जो थे वहां पे, जैसे वन वन हॉर्न राइनोसोरस हैं और इतने सारे एनिमल्स हैं, तो ये सारे एनिमल्स डूब गए, ठीक है, ये बड़ी दिक्कतें हुई थी। तो उस तरह से क्या है कि लोगों को परेशानी है, साथ ही साथ में उनके कैटल वगैरह जो है उन्हें भी परेशानी होती है, वाइल्ड लाइफ भी डिस्टर्ब हो जाती है, वेजिटेशन भी डिस्टर्ब हो जाता है, एक समस्या ये होती है यहाँ पे। फिर क्या है, स्प्रेड ऑफ डिसीजेस। अब ये एक सबसे बड़ी समस्या है। एक चीज मैं आपको बताता हूं, ठीक है, ये गवर्नमेंट भी आइडेंटिफाई करती है, फ्लड जितनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती ना, उससे बड़ी प्रॉब्लम फ्लड के जाने के बाद में स्टार्ट होती है। क्यों? इंफ्रास्ट्रक्चर आपका डिस्टर्ब्ड है पूरी तरह से। उस डिस्टर्ब्ड इंफ्रास्ट्रक्चर में दिक्कत कहां आती है कि लोग अब मेडिकल फैसिलिटीज की तरफ भागते हैं, क्योंकि जैसे ही फ्लड रिट्रीट होती है ना तो वाटर बॉर्न डिसीजेस बहुत ज्यादा फैलने लगती है। वाटर बॉर्न डिसीजेस में क्या क्या फैलता है, जैसे कॉलेरा हो गया, ठीक है, गैस्ट्रो एंटेराइटिस, ठीक है, ये बीमारी जैसे कोलेरा, वॉमिटिंग वगैरह, गैस्ट्रो एंटेराइटिस जो होता है तो उसमें क्या होता है कि इंटेस्टाइल जो होता है पूरा, तो इन्फेक्शन फैल जाता है, वहां पे भी वॉमिटिंग, फीवर, ये सारी समस्याएं, hepatitis and other water borne diseases spread in flood affected areas, ठीक है। तो फ्लड अफेक्टेड एरियाज में सारी बीमारियां फैलने लगती है और फ्लड के बाद में और समस्या होती है क्योंकि आपका इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्टर्ब्ड है और ये सारे लोग अब इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड कर रहे हैं, मेडिकल फैसिलिटीज की डिमांड कर रहे हैं, आप कहां से चीजों को संभालोगे, तो ये समस्याएं होती है। आ गया ना समझ में? तो ये सारे कंसिक्वेंसेज है, नेगेटिव कंसिक्वेंसेज मैंने आपको दिखाए फ्लड के। लेकिन एक मिनट के लिए थोड़ा सा पॉज लो, ठीक है, और सोचो कि floods क्या हमेशा ही बुरा करती है, तो कहीं कहीं पे आपको उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट भी देखने को मिलेगा फ्लड का, ठीक है। मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूं कि फ्लड आए बहुत ज्यादा, लेकिन अगर आप ध्यान दोगे तो मैंने आपको बताया था जब हम सॉइल्स वगैरह को पढ़ा था हमने तो क्लासीफाई किया था खादर और भांगर में, ठीक है। भांगर मतलब क्या है, पुरानी एलुवियल सॉइल, खादर मतलब न्यू वाली। तो अब क्या होता है, ये रिवर बेड है, ठीक है, नॉर्मल कोर्स ये है नदी का। अब क्या होता है, जब floods आती है तो नदी मान लो यहां तक पहुंच गई है, स्प्रेड कर गई नदी इतनी ज्यादा, तो स्प्रेड करने के बाद में वो एक समय एक समय के बाद वापस रिट्रीट भी करेगी, मतलब वापस अपने नॉर्मल पोजीशन में भी आ जाएगी, ये नॉर्मल पोजीशन में आ गई, लेकिन अब पानी तो चले गया नॉर्मल पोजीशन से, और जहां तक वो फैली थी ना तो वहां पे क्या डिपॉजिट कर गई है, वो सेडिमेंट्स डिपॉजिट कर गई है, सिल्ट डिपॉजिट कर गई है, खादर सॉइल जो है उसे रिन्यू कर गई है, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है, एक पॉजिटिव साइड जो है तो उसका वो क्या है, every year floods deposits fertile silt over agricultural fields which is good for the crops, ठीक है। तो अब क्रॉप्स को इससे बहुत ज्यादा फायदा मिल जाता है, ये जो फर्टाइल सिल्ट आती है किसके बाद में, floods के आने के बाद में, तो इस सिल्ट की मदद से क्या किया जा सकता है, खेतों में जब खेती करोगे आप तो प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि जो सिल्ट आया है वो फर्टाइल है ना अपने आप में, आया ना समझ में। तो इसी कारण से जैसे देखोगे तो जो flood plains, flood plain areas है, ठीक है, जहां पे फ्लड आती है तो वहां पे ये देखने को मिलता है कि फ्लड के जाने के बाद में वहां पे राइस कल्टीवेशन भी होता है, और साथ ही साथ राइस एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप भी है, तो एक समय तक अगर पानी भरा भी रहेगा खेतों में तो भी राइस खराब नहीं होती है, पता है आपको। तो सेंस में क्या है, राइस कल्टीवेशन वगैरह ये हो गया जैसे। और फिर उसके बाद में मजूली आइलैंड के बारे में आप पढ़ोगे तो माजुली आइलैंड कहां पे है, कौन सी रिवर पे, ये बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में, हम पढ़ चुके पहले। तो माजुली आइलैंड जो है तो ये भी क्या है, ये आप देखोगे तो एक ऐसा आइलैंड है जो सिल्ट वगैरह से ही क्रिएट हुआ, तो ऐसे आइलैंड्स वगैरह क्रिएट हो जाते हैं, साथ ही साथ में फर्टाइल बहुत ज्यादा रहते हैं, ठीक। माजुली आइलैंड आपका होमवर्क हो गया, वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है ये, रिवर के बीच में एक आइलैंड, ठीक है। अब ये तो हमने कंसिक्वेंसेस देख लिए, नेगेटिव ज्यादा थे, पॉजिटिव एक आपको वो भी बता दिया मैंने। गवर्नमेंट ने क्या किया है, सवाल ये आता है।
floods आ रही हैं, परेशान कर रही हैं लोगों को, इन, इन्हें टैकल करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या किया गया है। तो how do these government generally respond to the floods, ठीक है। तो अब जो अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, तो ये गवर्नमेंट्स कैसे रिस्पॉन्ड करती है फ्लड को? रेड कारपेट एंट्री करवाती है क्या कि आइए फ्लड? नहीं, गवर्नमेंट उस समय पे कमर कस लेती है कि गवर्नमेंट को भी समझ में आता है चैलेंजेस बहुत सारे हैं, लोग डूब रहे हैं, उनका इवैक्यूएशन, सारी चीजें ये, ठीक है। साथ ही साथ में क्या है कि, अ, जो डिस्टर्ब हो गए हैं, अब घर बार कुछ नहीं है, खाना पीना कुछ नहीं है, तो उनका ध्यान रखना, तरह तरह की समस्या है। और उसके बाद में ये तो क्या हो गया, इमीडिएट एक्शन हो गया कि इमीडिएटली आपको क्या एक्शन लेना है। उसके अलावा गवर्नमेंट क्या कर सकती है कि जिससे floods को कंट्रोल किया जा सके, तो वो सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। देखो, तो construction of flood protection embankments in flood prone areas. अब क्या होता है, फ्लड प्रोन एरियाज जो रहते हैं, आपको पता है कि यहां बाढ़ आती है, आपको पता है कि हर साल ये नदी का पानी इधर गांव में घुसता है, तो आप क्या करो, ये आपकी नदी थी तो नदी के बाजू बाजू में क्या कर दो आप, इस तरह से एम्बैंकमेंट बना दो, ठीक है। एम्बैंकमेंट मतलब एक तरह से क्या है, किनारों पे आपने एक एलिवेटेड एरिया कर दिया है। तो अब क्या है कि रिवर बेड जो था, समझो इस चीज को, ठीक है, ये रिवर बेड था नॉर्मली। अब क्या होता है, जब बाढ़ आती थी तो पानी इधर घुस जाता था, इधर घुस जाता था, लोगों के घरों में चले जाता था। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, यहाँ पे ऐसे एम्बैंकमेंट्स बना दिए, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से एम्बैंकमेंट्स बना दी, मतलब ऐसी ऊंची वॉल बना दी, इसको थ्री डी इमेजिन कर लेना, इस तरह से ये नदी जो है तो नदी के आजू बाजू के एम्बैंकमेंट्स बना दिए तो बीच में से पानी बह के चले आएगा। तो अब रिवर का चैनल बड़ा कर दिया ना, पहले इतनी हाइट थी, अब हाइट आपने बढ़ा दी है, ठीक है, इस तरह के एम्बैंकमेंट्स क्रिएट करके, तो अब चैनल बढ़ गया, तो चैनल बढ़ जाने से क्या होगा कि पानी बाहर की तरफ नहीं एक्सीड करेगा, ठीक है। तो उस तरह से construction of flood protection embankments in flood prone area, एक स्टेप ये लिया जा रहा है और इसको और मतलब कह सकते हैं और बड़े स्केल पे किया जाना चाहिए। फिर कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स, अब डैम्स floods को रोक भी देते हैं, बढ़ा भी देते हैं, ठीक है। ये पॉइंट से थोड़ा सा मैं डिसएग्री करूंगा यहाँ पे, समझना इस चीज को कैसे रोकते कैसे हैं, बढ़ाते कैसे हैं, दोनों चीजें बता देता हूं मैं आपको। तो देखो गवर्नमेंट का क्या पर्सपेक्टिव रहता है कि ये नदी जो है, तो नदी के अंदर जो पानी आ रहा है, तो अगर आपने यहाँ पे एक डैम बना लिया, ठीक है, अब एक डैम बना लिया बड़ा सा, तो ये डैम बनाने के बाद में क्या होगा, नदी का पानी पूरा पीछे रिजर्वायर के फॉर्म में जमा कर लोगे अपने पास में, ठीक है, पूरा पानी रिजर्वायर के फॉर्म में जमा हो गया आपके पास में। तो ये गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव रहता है कि इसके चलते आप floods को कंट्रोल कर लोगे। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, प्रॉब्लम आप समझना, ठीक है, प्रॉब्लम ये होती है कि जैसे ये डैम बनाया आपने, ठीक है, ये पीछे रिजर्वायर बन गया पूरा। अब कल को क्या होता है कि बहुत ज्यादा बारिश हो रही है तो डैम के जब वाटर लेवल बढ़ने लगता है, ऐसे बोलते हैं ना खतरे के निशान से पानी ऊपर हो गया, तो अब क्या होता है फिर गवर्नमेंट को चाहते हुए ना चाहते हुए गेट्स खोलना पड़ते हैं डैम के। अब गेट्स जब खोलते हैं तो जो आगे नदी है जिसमें पहले भी पानी है, क्यों? क्योंकि बारिश तेज हो रही है, इसमें और डैम्स के चलते पानी आ जाता है, तो जो कह सकते हैं डैम्स के लोअर डाउन्स रहते हैं ना, जो नीचे अब यहाँ गांव है तो उनमें पानी घुस जाएगा, उनमें पानी घुसना है। तो दोनों साइड इस कारण से इस पॉइंट के साथ में थोड़ा सा मिक्स्ड इमोशंस से है कि डैम कंस्ट्रक्ट करने से floods कंट्रोल भी हो जाती है, कभी-कभी ये डैम से फ्लड को बढ़ावा भी दे देते हैं, दोनों चीजें, ठीक है। अर्थक्वेक में भी मैंने आपको बताया था, इंटर रिलेट करते चलना, ऐसा नहीं कि फ्लड पढ़ रहे हैं तो फ्लड ही पढ़े। अब ये जो डैम्स बनाए थे तो ये रिजर्वायर एम्पाउंडमेंट जो है, तो इसके चलते क्या होता है, ये इंड्यूस करते हैं अर्थक्वेक को, वाइब्रेशंस को, प्रेशर क्रिएट होता है ना लैंड पे, तो वो एक अलग चैलेंज हो सकता है। हम क्या कर रहे हैं पता है, अब कितने लोग एग्री करोगे मुझे पता नहीं है, लेकिन हम अपनी मौत का सामान खुद बांध के चल रहे हैं। डैम्स जो बने जैसे, तो अब आपने दिखती बात है कि आपको क्या करना होगा, डेवलपमेंट भी करना होगा। मैं यहाँ पे क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ किसी भी चीज को, लेकिन मैं आपको डायमेंशन दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ बस, कि हमने डैम्स बनाए और ये डैम्स कल को हमारे लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकते हैं। मान लो कहीं क्रैक आ गया किसी डैम में, हमने न्यूक्लियर वेपन्स बनाए, आ, मतलब न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाए, तो ये न्यूक्लियर पावर प्लांट क्या कर सकते हैं, आज तो एनर्जी दे रहे हैं आपको, कल को आपको ये क्या कर सकते हैं, पूरी की पूरी जनरेशन को उड़ा सकते हैं एक बार में। तो रिस्क लिया है बहुत ज्यादा, ठीक है। अब बस ये है कि ये जो रिस्क है ये कैलकुलेटेड रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि नीड्स को सेटिस्फाई करने में के चलते हम अंधाधुंध रिस्क लेते चले जाएं। चलो वापिस आते हैं टॉपिक पे। तो floods हो गया। अब floods में आपने ये देख लिया कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, तो गवर्नमेंट ने फ्लड प्रोटेक्शन एम्बैंकमेंट्स बना दिए, डैम्स बना दिए। अफॉरेस्ट्रेशन, ये सबसे अच्छी चीज है। अफॉरेस्ट्रेशन की मदद से आप floods को काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हो। Afforestation and discouraging major construction activities in the upper reaches of most of the flood creating rivers. Flood creating rivers क्या हो गई, जैसे ब्रह्मपुत्रा हो गई, गंगा हो गई, कोशी हो गई, ठीक है, दामोदर हो गई। हाँ एक चीज और सुनो, दामोदर रिवर जो हमने पढ़ा था, ठीक है, जिसे पहले सोरो ऑफ बंगाल कहा जाता था, वो दामोदर रिवर पे दामोदर वैली कॉर्पोरेशन जो है, तो उसने क्या किया है, बहुत इफेक्टिवली काम किया है, बहुत इफेक्टिवली काम किया, तो उसको वो टेम कर पाए, पढ़ा था हमने, ठीक है, तो उसको वो टेम कर पाए, टेम कर पाए इन द सेंस कि उसको कंट्रोल कर पाए। Chapter 3 में ड्रेनेज वाले चैप्टर में पढ़ा था, तो जिसके चलते अब वो उतना इंपैक्ट नहीं होता, इतनी floods नहीं आती जितनी पहले कभी आया करती थी। तो वही गवर्नमेंट अगर अफॉरेस्टेशन पे ध्यान देगी, प्रॉपर मैनेजमेंट पे ध्यान देगी, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज को बंद करवा देगी अपर रीचेस में, मतलब जहां पे पानी भरता है ना नदियों के, तो, तो क्या होगा, फ्लड को आप कंट्रोल कर पाएंगे। फिर अगली चीज क्या है, removal of human encroachment from the river channels and depolluting the flood plains. हाँ ये एक इंपॉर्टेंट है। अब ये ह्यूमन बींग्स यहां जा जाके बैठ गए, रिवर है तो ये रिवर के फ्लड प्लेन पे हमने क्या कर लिए, घर बना लिए इस तरह से। अब जब रिवर के फ्लड प्लेन पे घर बना लिए तो दिखती बात है कि आप बाढ़ के पास नहीं जा रहे हो, जैसे मैंने आपको बता, मतलब बाढ़ आपके पास नहीं रही है, आप बाढ़ के पास जा रहे हो, ठीक है। तो अब जब आप बाढ़ के पास जा रहे हो तो आपको वहां से हटाना भी जरूरी है। तो इस तरह से क्या है कि removal of human encroachment from river channels and depopulating the flood plains, flood plains पे से लोगों को हटा दिया जाए। Cyclone centres, cyclone centers may provide relief in coastal areas which are hit by storm surge. अब स्टॉर्म सर्ज से भी फ्लड आता है, आपको पता है, स्टॉर्म सर्ज से फ्लड आता है तो वहां पे साइक्लोन सेंटर्स जो हैं, तो साइक्लोन सेंटर को क्या, साइक्लोन सेंटर में भी प्रोवाइडेड may provide relief in coastal areas. तो ऐसे साइक्लोन सेंटर्स बनाए जाए, लोगों को मदद दे। अभी साइक्लोन शेल्टर के बारे में पढ़ेंगे हम आगे चैप्टर में, ठीक है, लास्ट में। तो उस सेंस में क्या है कि कोस्टल एरियाज में फ्लड जो आती है तो साइक्लोन के कारण आती है, तो वहां पे साइक्लोन सेंटर्स जो है तो सारी चीजों को रेगुलेट, मॉनिटर करने में, रिलीफ पहुंचाने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, स्ट्रॉम सर्ज से बचा सकते हैं लोगों को। ठीक है, तो ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ floods. floods में हमने सारे डायमेंशंस कवर कर लिए हैं, सारे टॉपिक कंप्लीट कर लिए हैं। I hope you enjoyed it. Answer कैसे लिखना वो भी समझ में आ गया है। इंपॉर्टेंट नेचुरल डिजास्टर था, ठीक है, एवरग्रीन टॉपिक है, हमेशा से चलता रहेगा। इसमें एक पॉइंट और जो बुक में नहीं दिया वो मैं आपको बताऊंगा, आप लिख सकते हो क्या है, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर प्रोजेक्ट, मतलब इस स्पेसिफिक टॉपिक में नहीं दिया है, लेकिन आपने पढ़ा इंटरलिंकिंग, ठीक है, तो वो इंटरलिंकिंग भी फ्लड की परेशानी को खत्म कर सकता है। क्यों? क्योंकि जहां कुछ ऐसी भी नदी होती है जिसमें पानी नहीं रहता और कुछ ऐसी भी नदी होती है जिसमें बहुत पानी होता है, दोनों को जोड़ दो, इधर से उधर का पानी चले जाएगा। लेकिन जितनी आसानी से मैंने बोल दिया जोड़ दो, उतना आसान होता नहीं है, ठीक है। बहुत ज्यादा कॉस्ट, बहुत ज्यादा प्लानिंग, सारी चीजें लगती है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, लेट्स सी क्या होता है आगे। तो this was all about floods. इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां पर आपको आपका syllabus, complete syllabus free of cost available है। है ना मजेदार बात? सारे वीडियो लेक्चर्स आप घर बैठे देख सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं और इस चीज का आपको एक पैसा भी नहीं देना है। सारे कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स, और सिर्फ क्लास 11 के लिए नहीं, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को मजेदार बात बताओ। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.